मेरा नाम मौहमल लतीफ है मैं बाइप प्रोफेशन चार्टर एकाउंटेंट हूँ नॉबर 2016 में मैंने से फाइनल एक्जाम पास कर दिया था विद आल इंडिया 35 रैंक और जहां तक मेरा पढ़ाने का एक्सपिरेंस है मैं 2014 से पढ़ाता हूं और मेलनी जो मैंने पढ़ाया अभी तक वह एकाउंटेंसी सब्जेक्ट है तो आप यह समय सकते हो इस अभी तक मेरे पास six years का एक्सपिरेंस है आज जो बैच में रिकॉर्ड करना चारों जिसके वीडियो में अपलोड करूंगा वह हमारा रहेगा क्लास 11 का एकाउंटेंसी सब्जेक्ट इसमें सबसे प सब्सक्राइब कराऊंगा वह भी आपके पास होनी चाहिए तब ही फाइदा होगा इन लेक्ट्र को देखने का अगर मैं किसी और बुक से पढ़ाऊंगा और आपको सब्सक्राइब करेंगे सबसे पहले यह चीज है कि जो सेल्वेस हम कवर करेंगे वह हमारा CBSE का सेल्वेस यहां पर यह भी था है कि मैंने CBSE का सेल्वेस को चूज कर दिया क्योंकि जितने भी बोड्स है उन्हें जो अपना सेल्वेस बना दिया लाउने के वह more or less CBSE जैसा है क्योंकि बेसिक है लाउन्त में आप आये हो एकांटरेंसी पहली बार पढ़ रहे हो तो सारे बोड्स का क सेम ही रहेगा एकाउटनसी में क्या-क्या टार्गेट रखा होगा बच्चों को बढ़ने के वह सारे बोड्स का सेम है तो सीबेसिसरे बाइस करेंगे तो आपका जो रेस्प्ट्टिव बोड्स होगा आपके सेल्वेस करेंगे नहीं होगा ठीक है एक तो यह चीज कवर हो दुक था उन्हीं होते देखाले हो है जहां पर भी आपको बहुत सरे वहों स्कूल करणे तो यह दसे लें टीग्ते यह कि यहां पर पढ़ाऊगा मैंने यह वो बुक से पढ़ाऊगा जो हर किसी बच्चे के पास अवेलेबल होगी उसके लिए दो तरीके soft copy में यह थीज़ था कि जो book मेरे पास है उसका soft copy जो होगा वो मैं अपने यहां पर डिस्क्रिप्शन में अप्लोड करेंगा वो मिलेगा बट अगर उसका हार्ड कॉपी होना तो ऐसी बुख मुझे चूज कर नहीं थी जो हर बच्चे के पास को होगी तो इसके लिए मैंने क्या चूज कर दिया कि जो एंसी आर्ट की पफ्लिकेशन है उनको मैंने चूज कर दि उन्हेंने बुक को बनाया तो NCRT चूज बुक है वो मैं आपको पड़ाओंगा अब भी जो बुक मेरे पास है मैं आपको दिखाओंगा इसका पार्ट वन यह मेरे पास है बुक या आप मंगा सकते हो या आपके पास नजदी की बुक्सलर होगा उसके पास भी यह बुक हो और सारे concepts इससे हमारे cover हो जाएंगे तो यह तो दो बात है रही आपकी के cell bus कौन सा रहेगा और हमारी बुक कौन सी रहेगी अब हम आएंगे आपके cell bus को थोड़ा सा में अनलाइज करेंगे क्योंकि उससे हमारा पढ़ना आसन होगा 11th class में आपका accountancy होगा अगर CVS को लिया जाएगा नॉर्मल हमारे board में भी ही था है आपका accountancy पे पर 100 marks पे पर रहता है और यहां पर CVS वालों ने जो cell bus को बाइफरी कर दिया theory and project work पे कर दिया ठीक है theory में आपके 80 marks आएंगे और project work में आप 20 marks का रहेगा यह project क्या होगा basically जो भी आप accounting सीखोगे इन 80 marks के basis पे जो आप यह accounting सीखोगे इस के basis पे आपको अपने school में आपके teacher अधर एक case study देंगे और बोलेंगे कि वह assignment आप बना लो उस assignment के आपको 20 marks मिलेंगे तो अगर देखा जाएगा अगर यह 80 marks आप अच्छे से करोगे आप accountancy को accounting को अच्छे से समझोगे तो यह 20 marks भी आपको करने आएंगे बट यह हम इस chapter इस series में इस batch में नहीं करेंगे क्योंकि हमें मुझे पता नहीं है कि आपको जो teacher होगा आपको कौन सी case study देगा but believe me जो भी वह case study देगा अगर आप यह सारा चीज करो complete करोगे यह अच्छे से करोगे आपको case study आएगी तो इस हिसाब से हम पूरा 100 marks कवर करेंगे इसमें बट यह 20 marks आपको school में जो case study को इसमें करना होगा 80 marks हम शुर साथ यहां पर करेंगे ठीक है इन 80 marks का आप कर देखने के selfless में कैसे कर दिया तो आपके selfless को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया पार्ट ए में और पार्ट बी में हमारे बोर्ड में मैं जेके board of school education से बढ़ा हूं तो हमारे में क्या होता है इसको term 1 बोलते थे या first semester बोलते थे तो यह में होता था और हमारे second semester हमारे साल में दो बार एक्जाम होता है हो सकता है आपके boards में वैसा भी हो अगर वैसा होगा तो पहले समय में आपके जो इस accounting subject में है दो units cover unit one or unit two unit one theoretical framework मतलब यह जो accountants की हम पढ़ेंगे ना इसकी जो पीछे theoretical background जो है theoretical framework जो है वो cover किया जाएगा कि accounting क्या है accounting concepts क्या है objectives क्या है क्यूं Auntie पढ़ रहे हैं कितने तैट के accounting होती है ठीक है वो सारा कुझत किًस होती है ABC . और concepts of accounting पो सिप्लेटूर्ट किया है और दूसरा है accounting process की accounting recording जो है वो कैसे कि जाती है जिस में पढ़ेंगे जर्नल कैसे बनाते हैं लेजर कैसे बनाते हैं वह बेसिक वह accounting process कहला था ठीक है उसके बाद unit 3 में आपको financial statement of the sole proprietor sole proprietor को मतलब का single owner ठीक है तो हमें यहां पर जब होड़ा सा आगे जाएंगे तो हम सीखेंगे के financial statement financial statement profit and loss and balance sheet वो कैसे बनाते हैं वो हम यहां पर second step में सीखेंगे और last में हम सीखेंगे computers in accounting मतलब अभी accounting computers के थूँ कैसे करते हैं क्या advantage है क्या कमिया यहां पर थी जो हम traditionally करते थे या पिछले जमाने में करते थे अब computer कैसे help कर रहे हमें accounting करने में वह हम सीखेंगे इसमें अगर आप देखो गए इस theoretical framework के आपके 12 marks है और accounting process के 40 marks है सोल प्रोपेटर के 20 marks है और आर्ट मक्स टोटल जाके आपके 18 marks है ठीक है इसमें अगर आप दो चीजे दो चैप्टर देखो गए unit no.2 accounting process इसके 40 marks है और financial statement प्रोपेटर इसके साथ एक और topic है छोटा सा incomplete records का इन तो इसके 20 marks है तो 40 versus 20 60 marks तो 60 marks तो यही दो units cover कर रहे है और हमारा main focus भी इन ही chapters पर होगा सबसे ज्यादा focus हमारा इस पर रगा क्योंकि यह basic है जो accounting है ना उसका basic जो है वो यह accounting process है अगर आपको यह accounting process समझ में आ गया तो आप किसी भी लेवल की फिर accounting करते हो कितनी भी company के आपको आएगी क्योंकि उसका basic है basic rule है वो हम यहां पर सीकिंगे ठीक है तो हमारा main focus इस पर रहेगा accounting process पर जितना चल्दी हो सब्सक्राइब करें कि हम accounting process पर आचागे इसके पर मक्स है तो बट हम वैसे नहीं करेंगे कि पहले इन theory को ही पढ़ेंगे फिर जाकर यहां बाज गए तेवरी से हम उतना ही पढ़ेंगे जितना हमें जुर्द हो का समझें कि फिर हम directly accounting process पर जागा उसके बाद हम theory पर आजाएंगे और देखेंगे कुछ मत हमने छोड़ दिया क्योंकि आप अभी देखो in the long run अगर मैं आपको बताऊंगा आपको यह काम आएगा कली in the long run मैं बोर रहा हूं आपको इस पूरे आपके इसमें जो curriculum में दिया है सिर्फ य इसमें बी subject choose करो तैंट पर आपको एक broadway knowledge दी जो भी आपे friends थे जोने science stream choose कर दी आपको एक राइट दिया गया कि आप चूज करो कि आपको कहा जाना है तो आप लोग उन्हें commerce चूज कर दी जिसमें आप अगर आपने commerce चूज कर दिया है it means आपके कुछ plans है आपको financial matters में इंटरस्ट है तब भी तो अपने commerce चूज कर दिया अगर आपका इंटरस्ट है मतलब आपने कुछ सोच होगा मेरे मैं अपने career में क्या करना चाहता हूँ अगर mostly क्या करते हैं commerce देके सीए ठीक है और क्या है आप मुझे business चलाना है तो आप BBA MBA करोगे ठीक है या HR में जाना है ठीक है और क्या होता है CS मतलब commerce का मैंकर मैं आपको बताऊंगा कि commerce में क्या क्या fields आगे जिसमें आप जाओगे क्या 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 यह चीज होगा या तो आपने छिए होगा पते ह säger बनना है यह अपने क्या होगि हमने BBA इसके बात MBA करना है या अपने को या उपने पोड़ा कि मुझे सीहें बनना है या तो आपने बाविज्ट है है यह सारे ब्हुन当 करने या B.com, M.com उसके बाद PhD यह सब कुछ करना होगा बेसिकली इन सब चीज़ों को लेके बिजनिस जो बिजनिस के कंटेस्ट में काम आती वह आपने चूज करती है और इन hatte बिजनिसों को लेके एक सब्जक्ट है जो सब में पौबान waiting है और एक सब्ज़क्टहर है जो को रहेख्यों करde ल Eli Pan that अब आगे जब मैंने बोला कि आगे जब आप जाओ गए तो आपको सिर्फ लाउंति में से यह चेप्टर काम आ जागा थे और यह कुछ चीज़ा है जो आपको कंसर्प्ट में काम आएंगे आगे कुछ है वह आगे 12 मार्क्स बोलूगा वैसे हैं हम सारा करेंगे बट पहले हम इस इस अगाउंटिंग प्रसेस्ट को हमें बहुत अच्छे तरीकर समझाए क्योंकि आगे जाके मैं आगे जाके बोलूगा आगर आपको सीए करना है तो सीए आप लाउंतिके पाट करों तो वहां पर भी आपको काम आएगा यह एकांटिंग प्रसेस्ट पिर सीए का फांडे तो यहां पर मैंनों यह भी बताए कि आप क्या-क्या फ्लांस हो सकते है ठीक है यह बेसिक चीज रही ठीक है तो इस अगाउंटिंग प्रसेस्ट करेंगे उसके बाद हम थेरी पर आजाएंगे तो ऐसे हमारा पार्ट मन कंप्लीट हो जागा उसके बाद हम पार्ट तू पर प्रोप्रेटरिशिप के के फाइनल स्कृषप और आजगर के जमाने में कंप्यूटर करते हमें एकांटिंग करने में ठीक है पहले हमें क्या पहले दिक्कत है कहां प्यारे तो उनको कैसे ओवर कंप्टूर्स ने की यह वह हम पारिए इस तरह से हमारा से अपिलीट हो ही रहेगा ठीक है और जो more or less हमेशा ही निएगा मतलब कि अभी अगर में रिकॉर्ड कर रहा हूं तो आप अगर दो साल तीन साल बात देख रहे हो गए तब भी आपके लिए relevant होगा ठीक है सिर्फ क्या करना है इसके description में जो link दिया होगा सेलवस का वह डॉनलोड करते हैं और compare कर देना उसलेंगे आपका यहीं सेलवस्वस है कि नहीं है ठीक है इंदो चीजी को मैं रख कर लेता हूं कि है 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 अब इस्टार्ट करेंगे अब हम से स्टार्ट करेंगे बट धेरि में मैं आपको कुछ बेसिक चीजे बता दोगा उसके बाद आगर प्रॉसस कंप्लीट हो जागा उसके बाद हम वापस आएंगे धेरि पर देखिंगे हम कुछ मत जुट गया क्योंकि आपके पिपर में अभी अलयां तो आपको थेरी म इसको भी कवर करें कि अभी हम इंट्रोडेक्शन स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले आप के जहन में सवाल होगा हम एकाउंटिंग क्यों पढ़ रहे हैं यह सवाल होना बहुत जूरु करें दिमाग में यह जब तक आपको यह समझ नहीं आए कि हम क्यों पढ़ रहे हैं तब को इसे बना देया को डेफिनिटी जुन्हीं ने इसको पर मैनत की है इस को बनाने में उनके पीछे तो कुछ नजरिया है ना कि हम यह क्यों डार रहे है तो उस तो आपको समझना बहुत ज़रू है ठीक है अगर हम देखेंगे कि कॉमर्स में मैंने आपको बुला सबसे कोर स किसी भी बिजनिस का बैग्बून है आपने यह पता होगा कि पढ़ा होगा आपकी बिजनिस में आप पड़ोगे कि जो फाइनांस होता है फाइनांस फाइनांस को हम क्या बोते है बुलेड आप बिजनस कोई भी बिजनिस अगर करना होता है तो सबसे पहने किस चीज़ की पढ़ती है पैसे की जब कोई दो कि करना हूं जो इसाब पैसाब करते है अगर पैसे को नहीं रखेंगे तो कुछ पता नहीं चलेगा कि हम जो बिजनिस कर रहे हैं हमें फाइदा हो रहा है नुक्सान हो रहा है किस से कितना पैसा लेना है किसको कितना पैसा देना इस सब्सक्राइब रखना पड़ेगा ना मैंने किस से कितना उदार लिया है यह हम नॉर्मली अपने घर में भी करते सब्सक्राइब करेंगे इस हिसाब रखने को हम सिस्टमेटिक वे में पढ़ेंगे तो हमने आप क्या समझा कि एक चोटा से चोटा दुकानदार क्यों नहीं हो एक बड़ा एक बड़े कंपने रखना पड़ेगा अपने इसने रखना पड़ेगा उसको पता चले कि मेरा प्रॉफिट हुआ है कि लॉस हुआ है और मेरी फाइनांशल पूजिशन क्या है मेरे पास एसेट्स कितने हैं मेरी देखा जाए तो और profit हुआ है और आगर आगे देखा जाए तो और किसके लिए जरुरत है अगर उनको किसी भी bank से loan लेना है तो bank वाला बोलेगा उनको कि मैं आपको loan दू या नहीं दू मैं जानना चाहता हूं कि आपके financials क्या है आपकी company के assets कितने liabilities कि आपकी position क्या है आपकी performance क्या है तो कब पता चलोगा जब हमने उसकी जैसे अगर आप company over India में registered हो तो आपको अपने financial statements mca में जमा करने होते हैं उसके लिए भी आपको अपने financial statements बनाने पड़ेंगे तो accounting ज़रूरी है ठीक है तो इसलिए जब आपने commerce फिल चूज कर दिया तो जो भी हमारे service बनाने वाले हैं जो education बना रहे हैं तो उनको पता है कि इन बच्चों को यह आगे तो यह काम करने हैं आप अब सकते हो आप CS बन सकते हो आप कॉस्ट एक्वाटेंट बन सकते हो आप खुद business कर सकते हो तो जहां भी आपको आप तो शुरूरत पड़ेगी और जहां जारत है वहां उन पर आप जाओंगे तो आपका जॉब भी मिलेगी आपको ठीक है अगर आप फुद बिजनेस करो को तो आपको वहां पे we can do it कैंब का मिवटे के जुरूरी है कि हम्ह पॉथिंढ के लिए जुरूरी है हमारे टेक्स कमप्लाइंस के लिए स niveau क्लें जुरूरी है ठीक है यह यह वींच हो गया ठीक है तो accounting के बारे में मैं आपको बताता हूं basically accounting क्या है जो हम हर कोई करता है बट आप है फजर्ड मैनेर पर करने कोई hard and fast rule नहीं होता है अभी तग भी तुम accounting करते हैं होंगे कर रहे होंगे आपके घर में मम्मी पापा अपने हिसाब आप से accounting कर रहे हैं मट हम जो accounting पढ़ेंगे वह systematic में आप कैसे accounting करते हो है accounting करना आप समझो कि अपना हिसाब रख लेना ठीक है आपको पापा ने 1000 रुपय दे दिया था ठीक है तो आपको यह उम्मीद है कि पापा पूछ देंगे कि सब्सक्राइब करते हैं तो हर कुई अपने हिसाब से हिसाब रखता है अगर आपको दोस्तों के बीच में उदारी जलता है तो इससे कितना लेना तो वह है फजर में कौपी की कि सिपर इसे करके यह अपने No i mean में लिखा रखा होता है कि debtor मेरा को ने किस से लेना है या किसका कितना खार्चाब को तो ऐसे रहें लेतें बड़ चब अकॉंटिंग को यहां पर हम systematic way पर इसी हिसाब को business के हिसाब को business की transactions होती है उनको हम कैसे उनका कैसे हम इसाब रखेंगे ताकि हम at the end बता पाएं कि हमारी company में हमारी business में फाइदा हुआ है या नुक्सान हुआ है और हमारी position का है उसको हम उस पे हम arrive करें ठीक है तो सबसे पहले बात जो मैं आपको बताऊंगा accounting के बारे में यह हैं अब curiosity को बढ़ती होगी आपकी जूहीं आपने commerce जोइन किया होगा और accountancy पढ़नी होगी तो curiosity कुछ होगी आपको तो मैं basic दो चीज़ें आपको बताऊंगा accounting के बारे में दो basic चीज़ें में आपको बताऊंगा जिसकी वज़ा से अगर आप मेंसे किसी को यह डर होगा तो उसका डर दूर हो जागा पहली बात यह है कि आपको accounting के लिए न कि बेसिक कि मैथामेटिकल कि सिकिल्स कि रिकॉइड लुक्रों मैंने वर्ड उस किया basic है बेसिक अधिमेटिकल का स्किल्स are required if you want to learn accounting है मतलब यह का मतलब क्या हुआ हमने तो सुछा था को बूरा मैं अकांटिंक बिल्कुल मैं नहीं है बेसिक मैं था आपको 10 तक हर 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th में Maths पढ़ाया जा रहा था, पहले basic था nursery में आप 1, 2, 3, 4, फिर थोड़ा सा addition, subtraction, multiplication, division, यह सब सीखा है ना आपने, believe me, इनी सब चीजों के आपको जुरत है, कोई complicated mathematics के आपको बिल्कुल जुरत नहीं है, बहुत simple Maths जो है, in fact, trigonometry, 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 जो आपने पढ़ाया था, 10th में, उस सब चीज़ के भी यहां पर जुरत है, basic आपको divide into multiply, यह सब आना चाहिए, ठीक है, कोई complicated Maths आपको बिल्कुल expected नहीं है, तो कभी यह नहीं समझा कि मेरे 10th Maths भीक था, मुझे Maths अच्छा नहीं आता तो, मैं accounting subject नहीं पढ़ता हूँ, बिल्कुल accounting subject को फड़ हो गए, ठीक है, and you will play with these numbers, यह बात भी याद रखाए, you have to play with these numbers, but basic mathematics की जुरत है, कोई आपको, you need not to be genius of maths, कि आपको हमेचा 100s, 90s में math, maths में marks आते थे, तभी आप accounting कर वाग नहीं, आपको basic maths भी आ रही थे ना, तो आप कर भोगे, आराम से, ठीक है, और हम भी इनी numbers का प्ले करेंगे, यह बहुत important बात ही, accounting के बारे में, अगर आपको doubt होगा, तो यह बात में clear कर दो, आपको कोई hard math सी जुरत में, basic math से आपका काम चल जाएगा, ठीक है, अब accounting के बारे में आते हैं, कि क्या है accounting, आप भी सोच रहे है, accounting तो पढ़ने क्या है, तो आप याद रखो, accounting जो है न, एक language है, ही, एक language है, हाँ, accounting जो है, एक language है, अगर मैं आपको बताओंगा, अभी तक आपने कितनी languages सीखी है, एक language है, जिसमें मैं आपको बोर रहा हूँ, मैं हिंदी में बात कर रहा हूँ, हिंदी उर्दु मिक्स है, जिसमें मैं बोर रहा हूँ, तो दो language है, हिंदी, उर्दु, और, इंग्लिश, ये language है, ठीक है, इन तीन को बारे में तुम लोग में अगर कर रहा हो, ये language है, ठीक कि क्या करें 번ho communicate करें लुक्त है हुए मैं अभी आपको पर रहा हुं हिंदी उर्दू मिक्स है हुआ ऐ है कि अंधिय है ताकि मैं आपको अकॉझ फढ़ाना चाह रहा हूँ आप अपको समझना चाह हम तो हमने एक common language हुआ हे हिंदी कि यूट को भी Hindi समझ आती है मुझे भी Hindi समझ आती इंदी आती है आपको आपको भी बόन नहीं आती है और आपको समझ आती है तो दोने चीजें जुरूरत है जो मैं बढ़ रहा हूं वह समझ आने तो यह इसका मदत हमें कूछ लेंगवेज देते हैं इंदी उर्दू अर्दू इंग्वेज ठीक है और कोई एक्जांपू लेंगवेज की mathematics mathematics भी एक language है ठीक है इसके बारे में आपको शायद इसे अगरी करेंगे इसमें बट mathematics भी एक language है हम लिखते हैं two plus two is equal to four two plus two जब मैंने लिख रहा is equal to लिख रहा तो आप सबने बोला four अगर मैं इतना ही छोड़ूँगा two plus two is equal to आप खुद बोलो कि मुझे आंसर is four क्यों mathematics language है जिसमें इसका और इसका कुछ मतलब होता है ठीक है यहां तो मुझे दो को दो एड करो तो क्या आंसर आएगा यह मैंने हिंदी में बूला इसको mathematical लेकर बोलोंगो तो मैं यह लिखूंगा two plus two is equal to आप खुदी बोलो कि फूर तो mathematics में एक language है इसी तरह से accounting भी एक language है ठीक है अभी हमने क्या करना है हिसाब करना है ठीक है तो एक तरीका तो हिसाब का यह भी था मैं अपनी पूरा लिख लेता है लिख लेता है सबसे पहले आप समझ लो accounting अगर आपको समझ लिए ना तो अपने आपको किसी भी business का ठीक है मैं आपको अभी पढ़ा रहा हूं ना मैं आपको बोल रहा हूं कि आपको मैंने इस एन अगोंटेंट मेरे business में रख लिए ठीक है मेरा एक अपना business है ready-made garments का ठीक है क्या business है मेरा ready-made garments का रियल्टी में नहीं है मैं आपको as an example दे रहा हूं imagine करो मेरा ready-made garment का business है ठीक है आप मेरे पास आए आप मेरे पास आई और मुझे जोब चाहिए क्या चाहिए आपको जौब चाहिए मैं ने बहुत आगे जाना है बट समझ लो कि मेरे पासे की शॉप है और आप बोले कि मुझे जॉब चाहिए मैं आपको क्या था आप बोले कि अभी तो 10 से पास टो तो अगर आपको जॉब करनी है तो यह आपको सिखाएगा उसके बाद आप करोगे आप बोले सब्सक्राइब तो अभी मैंने आपको उसके साथ रखा वह आपको एकाउंटेंट सिखाएगा तो इस चीज को जहन में रखो जब भी याद रखो तो आप यह समझ लेना कि मुझे इस बिजनेस में एकाउंटेंट का जॉब करना है तो मुझे यहां की एकाउंटिंग समझने इससे क्या होगा आपका समझना आसान होगा ठीक है अब बिलीव में ट्रांजक्शन बहुत ज्यादा हो जाएगी तो आप उसको ट्रैडिशन वे में जैसे हम अपने जैसे आप अपने पॉकेट मुनी का हिसाब रखते थे आपके पापा सैल्वी में से किसको कितना देना हुआ हिसाब रखते थे वह वहां पर चलेगा बिजनेस मे हिसाब वैसे ट्रैडिशन वे में हिसाब नहीं रख पाते हो जूरत है एक एक सिस्टमेटिक वे में उस बिजनिस की एकाउटिंग की जाएगे ठीक है एक तो वही गर्स है कि मुझे अपना पता चले कि मेरा प्रॉफिट हुआ है कि लॉस हुआ है मुझे किन-किन से पैसा देना है किन-किन को पैसा देना है यह मैं ट्रैडिशन भी रख सकता था उसमें रखना बहुत दिक्कत हो जाएगा तो जुरूरत इस बात ही है एक खास लेंग्वेज में इसको हम एंकोड करें और डिकोड करें ताके हमें फिर समझ वहां से वह चीज समझ आ जाए मैंने क् हुँ जिसका यह शॉप है बिजनिस है मुझे जानना है कि यहां के एसेट्स कितने यहां के लाइबिल्टीज के है तो मैं ट्रैडिशन वेमें एक्कॉंटिंग जो लेंग्वेज है उसके जरिये से मैं उसका हिसाब रखूंगा तो एक पर्टिकुलर लेंग्वेज है जिस समझ आ जाएंगे ठीक है तो उस लेंग्वेज को हम समझे समझ आया मैं क्या कहना चाहता हूं कि एक लेंग्वेज है बतला मैं कोई भए रखना कि आपको वो लेंग्वेज सीक्षानी है उस लेंग्वेज को सीखने के लिए आपके पास त्रुक्या चाहिए बेस्ट मैथमेटिकल चाहिए ठीक है तो कन्फूजिए दूर हो गया गोल गोल समझ में आ गया, confusion दूर हो गया, गोल समझ में आ गया, हमें यह accounting की language चीखनी है, और इसके लिए हमारे पास जो basic skill required है, कि हमें basic mathematics आनी चाहिए, तो सबसे पहली बात जो आपको याद रुखना चाहिए, वो यह चीज के accounting एक language है, ठीक है, इस language को तुम्हारा target है, इस series में समझ लेना, और दूसरी चीज क्या है, क्या करना है, इस जरीए से क्या करें, इस accounting language के जरीए हम क्या करेंगे, इस business का हिसाब रखेंगे, ठीक है, अब मैं आपको process बताऊंगा कि कैसे accounting करते हैं, ठीक है, कि यह हम समझा क्या हमें language सीकनी है, अकउंटिंगे एक covered language है, इस language को सीकिंगे, ठीक है, इसके जरीए से हम business का हिसाब रखेंगे, तो यह हिसाब रखने को का जो process रहेगा, हमें accounting करने का, हिसाब रखने का, जो process रहेगा उसको हम यहां पर decide करें discuss करेंगे ठीक है तो accounting में हम सबसे पहले क्या करते हैं हम identify करते हैं क्या करते हैं identify करते हैं हब आप बोला कि सर identify का मतलब क्या है मैंने बोला आप कुछ नहीं करो याद है ना मैंने क्या रखा है आपको अभी आपको मेरे मेरे याँ जॉब करनी है ठीक है तो उसको दिमाग में लाओ ठीक है तो उस accountant के पास मैंने आपको रखा मैंने बुला आप observe करो क्या हो रहा है बिजनिस में ठीक है यहां पर इस शोरों में जो चीज़ भी हो जागे न आपको उद्धर रखा सबसे पहले आपको चाय दी गई तो आप observe कर रहा है ठीक है चाय मेरे पास आई मैंने चाय पी ली ठीक है उसके बाद क्या हुआ आप ने देखा कि एक customer आ गया एक customer आया और उसने कुछ कबड़े देखे ट्राइवाय कर दें उसको कुछ पसंद नही आया और वो चला गया ठीक है आप देख रहे हो क्या हो रहा है उसके बाद क्या हुआ एक और customer आ गया उसने प्राइब कर दिया और उसको पसंद भी आ गया उसको पसंद आ गया और उसने बिलिंग रादी और वह चला गया ठीक है तो एक चीज हो गई यहां पर मैं भी लिख रहा हूं ठीक है ना जो जो हो गया पहला कस्टमर आ गया था उसने क्या किया वो देखें कब देब अब आ गया ठीक है वो जब आया देखने तो आप उस अकांटेंट को भी अब्सवर कर देखा दो दोनुद चीजों को अब्सवर करना है फिलाल जो जो भी वहां पर इवेंट्स होंगे आप उनको अब्सवर कर लेना मैं लिख रहा हूं यहां पर कुछ टर्म ठीक है क्या कि इन आप मैंन का उसको कुछ कब्डे दिखाना दिन्होंट स्वरादर यूवेंट हो गया ठीक है उसके बाद क्या गया बढ़े तो खाली वापस इला गया प्क उसके बाद एक दूसरा कस्टमर आ गया इसुर Would तो ऊसके रदी यृश कास्टमर म्ने क्या कर दिया कि उसने पर्चेस कर दिया ठीक है उसने कब्डे पसंद आ गए उसने ठीक है इनको बिलिंग कर दो और उसने वह ले लिए ठीक है तो क्या होगी हम मेरी मैं बिजनिस की और बंदे के बीच में ट्रांजक्शन होगी कि अच्छा तुम में से कोई बो रहा है सर सेल होगी हमारी ठीक है मैं लिक रहा हूं सेल होगी ठीक है ना हमारी तो सेल होगे ना क्योंकि मेरा सेल में बो रहा है सारी सेल में मेरा नाम लिख लिए क्योंकि उनको कमिशन मिलती है ठीक है कि सेल होगी उसके बाद क्या हुआ आज के दिन में यही होता रहा कुछ कस्टमर आ गए उनको पसंद आ गया उनने खरीद लिया ठीक है तो हमारी सेल हो गई बिजनस ही और कुछ आये उनको पसंद नहीं यह वह ऐसे चले गए ठीक है और क्या हुआ अगले दिन तुम आ गए और इसी करीके से एक महीना हो गया ठ मारे डेखा आनों सटाफ है उनको सैलरी सटे रहा है plaster है घ्री आ और बीच में यह भी देखा के हमारा माल खथम हो रहा था ठीओ कर जो हमारा माल है ट्रीक है जो वह पर पढ़ा है जिसका मिया मवलता है प्कुन खौ горaring और क्या बोल्ते उंको उब्सक्यांप consumo गया था तो ह हमने खरीदा था और तुमने देखा था कुछ expenses हो रहे हैं कुछ expenses हो रहे हैं हम चाय पीते हैं वहां पर तो चाय के लिए हम होटल वाले को पैसे देते हैं इस बिजनिस का रेंट देना पड़ रहा है हमें अकी सब्सक्राइब तो अब तुमें क्या चाने करने हैं क्या करने हैं क्मक्राइबक करूष्यण क्या नसुन हो趣 teammate करें चैसिंद है करने पैसिक शेटा करने कि सब पहले शुरक्रीआ या ना आउठ सब और यह करना है यू है 20 तो है 105 वाट तो आइदेनिफाइड वाटॉड है फिल्गें का निस्हाइट मätरब पर वाउन गाफ करुंगा यो एदिकिफाइड the transactions of the business वो सबसे पहले चीजा आपको क्या करना है जो पे-transactions होगी इस business में जो भी transactions होगी इस business की उनको तुमने identify काया करना है identity करना है ठीक है तीहाब मैंने word यहां पर किया transaction क्या किया word और यहां पर देखो जो शोरूम है ना जो मेरा शोरूम है रेडिमेंट गार्म वह मेरा बिजनिस है तो उसकी जितने भी ट्रांजेक्शन होगी उनको मुझे कि यह ऐडेंटाइड है करना आफसे एकमेंट के लिए सबसे ट्रिगरिंशन रहेगा क्या रहेगा आख सबसे पहले मैं Housing का इमनेट का बोतें है वहां यह सेल्समें को पुला मुझे कबड़े दिखा दे that's an event उनके बीच में महलब बहस होगी नहीं तुम मेंगा दे रहो नहीं यह दिखा दो वह दिखा तो वह सारे इवेंट से असेकिग बट उनकी अगंगरेंगे या नहीं उनकी एकवाउंटिंग नहीं करेंगए तर मादीजर किन की होगी औन इवेंट सिजी विच वेलीड गो रांशेक्शन सट गया रांशेक्शन स्केष गार अच्छरंग में जानुयों क्या होगा धेडคेम चू 국ण क्या होगा को अलग निकालना है इवेंस जितने भी वहाँ पर एक्थिटूट होगी उनको अलग निकालना है और वह ट्रांजक्शन को न से होनी चाहिए जो सिर्फ बिजनस की ओगहर वह बिजनस की हो तो इसंगा नहीं करेंगे बिजनस के transactions देखो वहाँ पे न मैं भी हूँ I am the owner of the business I am the owner of the business तुम्हें accounting किसी करनी है business की करनी है सबसे पहला fundamental देखो अभी हम accounting करें नहीं आगे तो हम दो चीज़े सीखेंगे हमारा initial target रहेगा accounting को समझ दे के लिए दो चीज़े ठीक है मैं उपर लिखूंगा कहीं पे हमेरे हमारे टर्गें रहें ना दो चीज़े रहेंगी इन दो चीजों को हमने समझ में अफ licensed यह दो चीजों हमें समझ में आ गः तो हमें accounting समझ में आ जागी के दो चीज देहीं पर लिगंगे मतलब जो ठेवरी रव नहीं आउना उसमें दो चीजों को Marcus कर एक अगा का में लेंग्वेज को हमें समझना है जब तुम किसी भी लेंग्वेज को समझते हो जब इंग्लीस समझे ते सबसे पहले क्या समझा रहे तो आ A, B, C, D, E, F, ठीए, लेटर्स समझा रहे थे उसके बाद आपको बढ़ा रहे था A for apple, B for voice, E for cat, यह समझा रहे थे यह words थे, यह words थे जब तुम हो गये, फिर तुम्हें एक sentence बनाना पड़ा, और बनाना आ गया, और वह sentence बनाना आ गया, तो तुम्हें English आ गी, इसे हिंदी म में भी तुम पहले जब बच्चा पाइदा दो तो थोड़ा थोड़ा ममा पापा ऐसे ऐसे words सीखता है, उसके बाद उसको बहुत सारे words आता है, और वो उस language को बोल पाता है, इसी तरीक से accounting language को समझने से पहले के लिए जरूरत क्या है, हम accounting के उन terms को समझेंगे, जिसके basis मे क्या करेंगे, हम इन terms को समझेंगे, ठीक है तो ये हमारे गोल रहेगा, जो मैंने यहाँ पर यह words बोले, यक्क्षान दिक्षैन दिक्सिन दिरी, अगर मैं आपको बोलो मात इस language का पना मतलब है , जिसके accounting दिक्सिन दिक्षैन दिरी रखिए खेंगे, तो एक को एंट में थ होता है ,shale ,salary ,stock ,goods . जैं आपको English की दिक्शेस हैं की दिक्स्टाइM पूम पर किसी चीज के लिए बोला जाता है , ठीक है पूल है , अपने की सेखने तरक रहा मजए तो हमारा गोल रहे गाइन है भाheim Basic Accounting Community क्रिकल नहीं आजाए क्यूं वह टीि जो ग्रैमर है वो फीक लगा रहे हो कि नहीं लगा रहा है कि अम लेखें झाना जब हुम छुटे थे आगे जब हम इंगली सीख रहे तो हम क्या लिखते थो पहला सेंटेस हमने सी का था बॉय फिर हम पूर थे इस एड बॉय ठीक है इस इस एब आप आगर बोलूंगा इसका कुछ मतलब नहीं निकला न वर्ट तो वही थे बट मैंने इनको प्लेस गलत जगा पर कर दिया तो इनका कोई मतलब नहीं निकला तो हमें यहां पर समय आ गया कि अगर मुझे का और मुझंधी नहीं आएगी मुझे Holz नहीं आईगी तो यहां पर हमें क्या सीखना है कि सिखेंगे इक उक्यांटिफें उसकी ब्रीण Renee पर भटे उसकी लिए सा सब्सक्राइब कर आएग है माउं ऐसकं ह dai यह विश्य जोन हम दैब के आप सताफ है इसका नाम है बिजनिस एंटीटी कंसर्ट क्या है हम लास्ट में इनको दुबारा से पढ़ेंगे सारा थेयरी को अभी जो जो कंसर्ट मुझे काम आएगा वह मैं आपको बता दूंगा ठीक है बूलना नहीं आप कहां पर हो भी वह भी याद रखो आपको करने हैं ट्रांजेक्शन जो सिर् पढ़ाओंगा वह भी लास्ट में उसके वक्त ही आपको समझाएगा कि क्यों वहां पर आपको बताऊंगा जहां पर इसकी जुरुद पढ़ेगी ठीक है यहां पर मैंने आपको बेसिक रूल यह आप जो एकाउंटिंग करोंगे ना आपको मैंने हाइर कर दीआ आपको मेर आप एकाउंटिंग किसी करोगी जो बिजनेस के ट्राइक्शन ओगे ठीक है जो मेरे बिजनेस के ट्राइक्शन हो गये ठीक है अग्श्पोस मेरा कोई मेरा बाई आया उसने बोला मुझे 10,000 रुपए दे दे मैंने आगर उसको अपने जेश्व दस जारुप दे दिए तो बिजनिस का कुछ involvement नहीं है ठीक है तो इसकी accounting नहीं होगी अब जूसरी चीज देखो अगर मैंने उसको बिजनिस का वो रखो counter जहां पर cash होता है ठीक है cash counter है अगर मैंने वहां से बोला accountant को 10,000 मेरे बाई को देते हैं तब बोले कि सर बिजनिस की transaction है क्यों बिजनिस का पैसा गया है इसका इंपेक्ट मना जाएगा कि ओनर ने बिजनिस से पैसे वापस निकाले जैसे ओनर पाप वैसे पैसे लगाता है बिजनिस में ठीक है मैं एक और कर्मेंगर का दिक संफिव न्यों की करनी एक कि आएगार्मेंट का बिसनिस है मैंने डिसाइड किया है कि मुझे बिजनिस करना तब ही हम बोलते हैं business में जो पैसा ये बंदा लगाएगा इसका ओनर लगाएगा ये पाँच तक उसको हम capital बोलते हैं क्यों business अलग है और businessman अलग है तो यहां पर भी जो तुम accounting करनी है सब से पहले तुमने identify करने है transaction of the business जो business की transactions होगे सिर्फ उन्हीं की accounting करनी है तो business entity concept बोलता है हमे बिन्हिन एक separate entity है business अलग है businessman अलग है हम जो accounting करेंगे हम business की accounting करेंगे हम businessman की accounting नहीं करेंगे वह अगर बिसनिस में प्ईसा लगाएगा तो हम उसका एक इक अकांट बनाएंगे business में बोलें बाई तूने इतने पैसे business को दिए जब तो वहां से निकालेगा पैसा जैसे अभी किया था अभी क्या KIA GUY्या था इसने अभी इसने बायी को बिजनिस में से 10 रूपय दिते हम बोलें के तुने चलिब पांच । इसमें से हम 10 र् म необходимо करेंगे अब आप बोलेंगे बिजनिस में तेरा 4,90,000 है तो सबसे पहले हमने क्या किया हमने आइडेंटिफाइ कर दिया उन ट्रांजक्शन को जो बिजनिस की है अब मैं एक एक्जाम्पूल देता हूं किनकि उस एक्जाम्पूल को मैंने कंटीनू कर देना है आपके इन चीज़ों को प् सोरी एक प्रिंटर को परचेस कर दिया जिसकी कोस थी तैन थाउजन ट्रॉपीस क्या थी तो हम ने क्या किया kellốc और कुंचि titled ही अधे vhнов रखेश किर दिया थीक है तो आपने transaction को सबसे पहले क्या किया है identity किया I didn't transaction कुझे वोगर शेश arerin है आप फिर्ण इसको आप नोट कर देना ठीय कहें सबसे पहलेन को छb स्टार्ट करेंगे कैसे काम अकांव्टिक हो जागा सबसे पहले आपको क्या करना है यू है टो ऐडेंटिफाइड दाट रांजक्शन सब्सक्रांच्विंश तो और सौरा इंवेंट्स उसमें से शिर्फ प्रांजाइशन उन ट्रांजक्शन के विश्मेंश की होंगा ठीक ह पॉर रुपीज 10,000 ठीक है यह हमने कर दिया आपने बोला यहां तो मुझे लग रहा है कि एक ट्रांजेक्शन हो गया और यह बिजनिस के लिए हमने प्रिंटर को पर्चेस कर दिया है 10,000 रुपे में उसके बाद मैं बोलूगा ठीक है ना वेटा आपने समझ कर दिया पहली इस चीज-आइडेनिटिफार कर दी अब अप अप पहला चीज तो ट्रिंग्रिं पॉंट हो गया कि अइडेनिटफाइ तो हो गया के एक ट्रांजेशन हो गई अब आप बहुत वह रहे हो एकसाइट हो रहे हैं कि आज मुझे पहली एकाउंटिंग यह अज मुझे मिल गया ना वो पूरा ठीक है ना अब बेटा इसको काम करो ना इसको क्या करो तुम मेजर करो क्या करो मेजर करो पहले क्या कर दिया आइडेंटिफाई कर दिया अब पूरा है मेजर करो अब पूरा सर मेजर का मतलब क्या है मेजर का मतलब क्या है तो वो पूरा इसको कॉंटिफाई कर करो कॉंटिवाइओ करो w क्या जो हम accounting कर रहे हैं उसको फिल्फिल कर रही है अगर मैं directly आपको पहले accounting बोलता है ट्रेडिशनल में जैसे पढ़ाते हैं accounting is the art recording class में बोले कि क्या यार आठ है हम तो आर्ट छोड़ गे थे मैं उस उस tension में आपको बिल्गुल नहीं ले रहा हूं ठीक है मैं आपको एक एक्जांबल के तरह समझाओंगा लास्ट में उस डेफिनिशन को कर गए तो मैंने क्या बूला आपको क्या करने हैं आपको सबसे पहले मतलब इसमें कितना पैसा है क्यों कि तुम जाने करो कि चिन्में मनी और होगा अगर कोई ट्रांज़न एसी हुई होगी जिसमें मनी नहीं नहीं करेंगे अगर कोई इवेंट ऐसा हुआ है जिसमें मनी कोई involvement नहीं है तो हम उसकी accounting करेंगे कैसे पर कितने काभी लों आप कितने काभी Do मैंने काभीक कर तो मैं इसकी यहां पर तुमने का रहा है एक 10,000 ले लिया और है और क्या हुआ कैस्ट मेरा 10,000 का चला गया हमने कैस्ट में पर्चेस कर दिया तो कैस्ट काउंटर से एकाउंटर्ट ने 10,000 रुपया दिये उसको जिसने लाया था और हमने पास प्रिंटर आ गया इनको कॉंटिफाइ कर दिया में अब आगे बताओ क्या करना है मैं बोलूँगा अब इसको ना तुम रिकॉर्ड करो क्या करो तुम लोग क्या करोगे रिकॉर्ड करोगे रिकॉर्ड करोगे रिकॉर्ड करोगे रिकॉर्ड करोगे रिकॉर्ड का मतलब अब इसकी एकाउंटिंग करोगे तुम बुक्स में ठीक है तो हमारा ज ilihkwandel di question के recording पर आ जाएंगे क्या करेंगे हम इसको अपने books में record करेंगे record हम करते हैं in the form of journal क्या करते है gotta in the form of journal हम इसको अज़गर तुम गर में लाओग dipped जो तुम क्या करोगी हमने printer लाया कर्चा हो गया printer ठीक है cash था इतना सब्सिug्त चला गया बड़着 आप हैं हम क्या करते हैं इसको प्रॉपरली रिकॉर्ड करते हैं इन फॉर्म जनल इस ट्रांजक्शन की एक जर्नल एंट्री करते हैं तो आगे हम पढ़ेंगे journal के रूर्ल्स क्या पढ़ेंगे जर्नल के रूर्ल्स अभी वैस लिखूँ गा आंगे Suriki क्या होगी वह हम मेरे पास printer आ गया printer आ गया तो ओप , अभी गबना न ही किया क्या क्या किया डेट के निच्वा पस्समुझ लो मैं बोह रहा हूं को तो कैश एकाउंट ठीक है मैं देखो मैं इदर 10k लिक रहा हूं ठीक है ताकि मेरा यह बढ़ जाए ठीक है 10.000 के मीन्स थाउजद्ट है कि इनको नोड करना यह का मतलब होता है कितलू मतलब कि अलमतलब लग के तो इन लिखना होगा तरह में लिखना होगा तो में युठना होगा तो मैं यहां जहां मुझे possibility नहीं होगी तो मैं इतना पूरा लिखूंँ ठीक है तो एक ने क्या कर डिया उसको क्या कर दिया record कर दिया और कांटिंग प्रॉससे को बोलूगा को किई होगा पहले क्या किया किया identified कर दिया transaction को उसके बाद क्या कर दिया उसको कर दिया में उसके बाद क्या कर दिया उसको रिकॉर्ड कर दिया क्या कर दिया रिकॉर्ड कर दिया ठीक है तो आपने पहले एक बुक्स होती है हम ठीक है जर्नल बुक्स उसमें तुमने इसको क्या करते है रिकॉर्ड कर दिया ताकि मुझे भूलना जाए बाद में भी क्या रिकॉर्ड के बाद रिकॉर्डिंग के बाद हम इसको क्या करते हैं क्लासिफाइब करते हैं क्लासिफाइब करते हैं क्लासिफिकेशन करते हैं ठीक है रिकॉर्डिंग फिर हम क्या करते हैं क्लासिफिकेशन आप देखो अभी तो मैंने इसकी एक्जांपल दी प्रिंटर की ठीक है और कैस्ट की इसी तरह किसे बहुत सारी रांजेक्शन होती है बिजनिस में सेज दिन में 10 बारा बार हो सकते हैं पर्चेस महीने में 10 मदरा बार हो सकते हैं ठीक है इसी तरह से अपने स्टाफ एलपेर अफने जो हर्चा करते हैं हर दिन हो सकते हैं रेंट हो ये बहुत सारे खर्चा होते Centaur होती हैं अपन Underwater को टो इतनी कि हमने अपने आपने एकाउंस बना कर रखते हैं एक आपने अपने एकाउं डेये में डालते हैं क्या डालते हैं लेजर में डालते हैं तो हमारा एक benेगा ledger printer account बनेगा क्या बनेगा मरण printer account बनेगा तो recording के बात हम जितने भी transactions पूरे दिन में हो गई उनको आपने जर्नल में नोट कर दिया मुझे लिख दिया तो सपोर्ज क्रेडिट में हो वे अभी nog MR हो थीक है कि सांगरिंग यह एक बार हो गया है एक्सपैसर2 तीन तरह करो पी की तुम क्या करोंग़ पिर इनको अपने अपने लेजर में ले जाओगे ठीक है कैश को कैश अकॉंड में लोगे प्रिंटर को प्रिंटर एकॉंड में लोगे ठीक है इनका अपना खाता होगा डिफ्रेंट पेज ऑप दे बुक में ठीक है लेजर में अपने खाते होंगे तो उन खातों में तुम उनको लोगे क्लास्फवाइब करते हो ना न यह इंदर जाएगा उधर जागा जब तुम गर में कोई चीज क्लास्फवाइब करते हैं ना यह बरतन कहा पर रहेंगे वह बरतन कहां पर रहेंगे उस सारा स्टॉक लाया फिर उनको क्या करतें ना इसी तरह से हम ने जितने भी ट्राजक्शन की ज्रेल एक ही जाया पड़िए अल्टीमेट हमारा गोल कुछ है हमें इस लेंग्वेज से ऐसे रिजल्ट डिराइव करने इसी लेंग्वेज में हमें समझ जाएंगे ठीक है तो इसलिए क्या करें जितने भी ट्रांजक्शन उपको से पहले एक चकार करो उसके बाद क्या करो आप जहां जहां पर उनको प्ल होते हैं जिसे पुखेंटरताएं जितने क्रेडिट-रेंटर नैंटी करते हैं जिसे अर्ग के गार्टikesал उदार में इसाइब करें मैंना है या credit is not allowed ठीक है उधार में अगर मैं उधार में purchase करता हूं तो भी purchase में रखता हूं purchase book में रखता हूं sales book रखता हूं जहां पर routine nature का होती है बाकी को में एक journal book में रखता हूं बट journal entry हर किसी होती है तो हमने क्या रिकॉर्ड कर दिया और अगर हमने इनको जर्नल बुक में कर दिया उसके बाद हम इनको क्लास्फ़ाय करेंगे शाम को कि कौन से किस्त में है तो उसको अपने अपने खाते में डाल देंगे कि अभी तक क्या हुआ उसने मेरे से पंर में ले लिए तो मैंने क्या करती है उसका नाम मेंसिन कर दिया कि इसने इतने पैसे में चाहता होगा रदी अगर तुम किसी दुकांधर के पास जाओ गये जो उदार में भी बेजता है और उसको पता है कि मेरे नून कस्तमर है तो वह है तो पह Fill पह्ले ना अगिक भूक पर लिख लेता है इतना ते लिया जे ने लिये श्कका का उसके खाते में डाल देता है वह भी क्या करता है क्लास्फे करता है तो हम भी वही चीज करेंगे पहलें दिन बर डालते रहेंगे एक ही जगा कि पटो बहुत ब्लाइब लगेगा तो हम क्या करते हैं उधर नोट करके रखते हैं फिर शाम को उसको उसके खाते में ले लेते हैं तो हमने क्या कर दिया उसके बाद क्लास्फाय कर दिया कि उसके बाद हम क्या करते हैं सम्मराइज करते हैं क्या करते हैं सम्मराइज करते हैं है ठीक है कि यह नोट करती है सम्मराइज है सम्मराइज में हम क्या करते हैं अब देखो कि पूरे मंद का ले लो मेरी पूरे मंद की सेल्स जो है ना तीन सो बार हो गई तीन सो ट्रांजक्शन्स ऑफ सेल हुई है इस तरह से साल में कितने हो गए तो लगा लूग साल के बाद स्ञामान के बाद हम क्या करते हैं इनको समर रेज करते हैं तो मैं सेहल्स होगा मेरा वह हम सेल्स अगांत अग्रा को इसेल्स हैं ओट है कि कि जो मैंॵ और पर तो यहां पर मैं देख रहा हूँ उसको मैने 10 कर दिया ठीक है mains लांट Св anch भूnot कर दिया और मैं देख रहा हूं मैंने पूरे साल में क्या किया है किस सब्सक्राइब और कोज़ कोइँ तरस में तो टोटल कर दिया ना यह तो मैंने क्या कर दिया पहले इदर रिकॉर्णिंग हुई होगी उसके बाद उनको लेजर में क्याल से उठा के लेजिर में ले लिया और साल के स्टेट में बनाते हैं क्या बनाते हैं इनल स्टेमेट करते हैं जिसको हाप राइल वैलेंस क्या जो उया है चितने ब़ी लेजर अगॉंत है उनका कुछ सोब उसमें उसमें किसी का क्रेडिट हो ना उसको स्वागर एक comprats सम्माराइज कर दिया ठीक है उसके बाद क्या करते हैं यह याद रहा तो मैं इसको रब कर रहा हूं ठीक है तो इनको इनको नोट करके रखो ठीक है तो हमने क्या कर दिया सबसे पहले identify कर दिया उसके बाद क्या कर दिया measurement कर दिया कर दिया रीकॉड कर दिया उसके बाद क्या तो printer account में पिर क्या हुआ उन्हें समरी निगाली यह आया जो printer account है इसमें 10,000 का पैसा पड़ा हुआ है क्यूंद प्रिंटर को दस अजा में पच्चेश कर दिया तो लेजर खाता खाता जो इसका है लेजर एकाउंट जो इसका है प्रिंटर का उसमें प्रिंटर के नाम पे 10,000 रुपया पड़े हुए है ठीक है अब हम क्या करेंगे ट्राइल बनस के बाद कि मैं यह रभ कर रहा हूं यह टर्म अभी मैं आपको सेकंड आरप में डिस्कस करता हूं ठीक है अम पाल कि अगुंद आइडेंटिफाए हो गया मेजर हो गया रिकॉर्ड हो गया चलास्पाइब हो गया ठीक है summarize मैं हमने अभी क्या किया trial balance उसके बाद हम क्या करते हैं सारे accounts का debit or credit आ गया उसके बाद हम क्या करते हैं हम बनाते हैं profit and loss account क्या बनाते है profit and loss account ठीक है उसमें हम देखते हैं हमारी sale कितनी हो गई हमारी purchases कितनी थी ठीक है हमारा profit कितना है उसमें से हम लैस करते हैं अपने खर्चे जो हमारे हो गए ठीक है बाकी खर्ची स्टाफ को salary देदी रेंट देदी है फिर हमें निकलता है कि हमारा net profit कितना हो गया ठीक है यह हम profit and loss account बनाते हैं और फिर हम क्या करते हैं balance sheet बनाते हैं यह सारा हम किसके बेसे बनाते है trial balance sheet बनाते हैं ठीक है balance sheet में हम देखते हैं हमारे assets कितने हैं ठीक है हमारी capital कितनी है ठीक है मतलब उस owner ने कितना पैशा लगा है और हमारी liabilities कितनी है these are so part of the summarization जो हमने कर दिया तो हमने क्या कर दिया और यह हमारा पूरा goal complete होता है accounting का ठीक है इसके बाद आगे कुछ interpretation analysis है वह मैं अभी cover नहीं कराता हूँ अभी basic चीज़ बोलता हूँ जो accounting सीखनी है हमें यहां तक हमें पहुंचने आए जो हमने पार्ट टू भी पढ़ा था अभी पार्ट टू में कि मैं फाइनाइस स्क्रेम वह तो यहां तक है तो यह हमारा goal है तो अभी अगर मैं इसको summarize करूंगा भी क्या पढ़ा हमने accounting process में यहां पे नीचे लिखने कोश्व करूंगा सबसे पहले हम क्या करेंगे मैं यह पर लिखूंगा ठीक है सबसे पहले हम क्या करेंगे सब से पहले हम करेंगे recording क्या करेंगे तो इसको note कर लो तुम ठीक है दोस्तों इसको note कर लेना steps of accounting तुम जो accounting करोगे न तो क्या करना है तुम्हें सबसे पहले तुम recording करोगे क्या करोगे transactions की recording करोगे in the form of in the form of journal in the form of journal ठीक है हो गया recording कर दी in the form of journal उसके बाद क्या करोगे तुम है वेरी गोड सार इसके बाद classification करते हैं क्लासिट केशन करते हैं कहां पर करते हैं इन लेजर उनको अपने अपने खातु में डाल देते हैं उसके बाद सार हम क्या करते हैं सम्माराइजेशन करते हैं कि इसके बाद हम सम्माराइजेशन करते हैं सर सम्माराइजेशन क्या करते हैं इन सारे लेजर एकाउंट का लागा उनको एक जगा पर एक स्टेटमेंट में डाल देते हैं जिसको हम पोल आते हैं profit and loss account वह स्ट्राइल एकाउंट में सारे लिग्जर एकाउंट्स का समराइस में होगा कीसे का debit किसमें इनमें एकाउंट्स को लिए को प्रॉफ्त लॉफ्ट लॉज्स में जाते हैं कोन वह आईटम में जो गोगो में बताता हूं 2 जी ये जो मेरा प्य क्यूल अला में प्यक्तरा लोस कितना हो साल में इस साल का हम बना दिए साल की एक अल बाद मैं आसे उसे थाम मैं असी कमा ये आ होगे तो इसको हम कि बोलते हैं it shows as the financial break performance क्या मोलता है हमें ऐनुमेटि तुमारा राउस किना था फिर उसमें से खर्चे लेस्स करते तुमारा नेट पॉल वही था ना यहां वही है कि हमारा सब्सक्राइब हम क्या है वह हमारा मेंना कितना प्रॉफित आया तो वहमें कौन बोलेगा फानाइशट प्रॉफ्ट लाउसत गर और नंबर्ज और कोई मैंता ग्रेट मैंतामिशन होने की जरूरत नहीं है और यह बैलन शीट है यह हमें बोलेगे Victoria इसलिए सिए हैं 011901 ऋफना गया चाहे सब्सक्राइब आविधल कर दो सबस्क्राइब दो को मैं थेुकर आंगा अ सब्सक्रांतर है क्या है थे यह दो अपनीशनल्य पोजिचनघी केन ए कटीटनी अव्य तुमारे डेटर कितने है तुमारी लाइबिल्टीज कितनी है तुमारा स्टॉक कितना है वह सारा चीज तुम्हें बैलंस शीट बता है और इसी तरीके से हमारा accounting process complete होता है ठीक है तो यह हमें गोल सीखना है ultimate हमें यहां तो आज के lecture में हम इतना ही करेंगे नेक्स्ट वाला लेक्टर हम आएंगे तो उसमें मैं क्या करूंगा आपको जाभी मैंने accounting terms काई थी जो जो हमें frequently काम आएंगी जिसके बेस्के करेंगे वह हम करेंगे और कुछ accounting को करेंगे उसके बाद हम journal entry सीखेंगे जब हम जर्नल करेंगे recording करेंगे उसके बाद हम लेजर सीखेंगे फिर हम ट्राइल बराना सीखेंगे फिर profit loss फिर balance sheet ठीक है यह हो गया अब मैं आपको सिर्फ एक चीज जहां पर थोड़ा सा पांच मिनिट में आपकी खाली लूँगा क्योंकि मैंने आपको बता दिया हमारा टार्गेट रहेगा हमारा टार्गेट रहेगा शिखना हम जर्नल पे और इस इसमें भी सबसे important सबसे important कि यह जिसको जर्नल आ गाई ना उसको accounting को कि आपको किटना confidence है होगो यह बात करेंगा कि आपको जर्नल एंटी करने कितना चिज आता है और देख लेना मैं ऐसे ऐसे ट्रिक्स आपको बताऊंगा कि आपको यह जर्नल करना आजाएगा और जर्नल करना आपने अपने फंडमेंटल को देखना है और उसकी करने करनी जिसको एकॉटिंगेंट्री करना और सबसे करने तो पूरा इमप्र होजागा ने जर्न गलत करती तो गलत लेजर में जाएगा गलत बने चैपने जाएगा ठीक है ने जिग्लत ने परठारा हम सबसे बहुत क्राइब लाट शोगीं जाएगा यह चीज़ हो गया अब मैंना आपको एकांटिंग का डेफिनिशन बोलूगा जो नॉर्मली होता है क्योंकि अभी मैं एजूम करता हूं कि आप आल और इंडिया के बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं तो पता नहीं आपने हो सकता है अभी तक एकांटिंग थोड़ा पड़ा होगा और यहां पर तुमने आज एक्सपेट हो सकता है तुम मैंसे कुछ बच्चे ऐसे हैं जुने इस चीज को एक्सपेट किया था कि इंट्रोडेक्शन दिया अकांटिंग क्योंकि मेरे लेक्टर से भी आपको कि नाम से भी आपको यही चीज दिखाओगा बट मैंने तो यही ट्रेडिशन वही में बिल्कुल नहीं पढ़ाऊंगा अब आजा एकांटिंग की डेफिनिशन जो एक इसमें को यह बोल रहे हैं कि इन नाइटीन फॉर्टींग अमेरिकन इंशुट ऑप सेटिफाइब पॉर्बिंग अकॉंटिंग एज क्या एक अकॉंटिंग डिफाइड एज अन आट ओफ रिकॉर्डिंग एक आट है हुनर है स्किल है किसका तुम आएना भी नहीं है अभी तुम्हें कुछ नहाता ना म आड़ा और और बॉर्टैंग किस तरह से दो रिकॉर्ड कि यूस का बीज सिर्ण ऑसे सर्कोर्ग अार्ट फिर किस तरह से in summarizing in a significant manner and in terms of money क्योंकि हम किनकी accounting करेंगे सिर्फ उन ट्रांशेक्शन की जो मनेटरी नेचर कोंगी ट्रांशेक्शन सेड़ इवेंट्स इवेंट्स और ट्रांशेंट्स वो जो मनेटरी टर्म्स कि होंगे विच आर इंपार्ट अट लीश्ट ऑफ फाइनेशन करेक्टर ठीक है एंट इंटर्पेटिंग रिजल्स बाद वाली बात है वहां के बाद पूर रिजल्स आते हैं कि तुमने देखा का सेल इतनी है प्रॉफिट इतनी है प्रॉफिट क्यों काम हो गए प्रॉफिट क्यों ब सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद फिर हम जर्नल एंट्री पर आएंगे और साथ में कुछ कंसर्ट करेंगे ठीक है आज के लिए इतना ही ही के, बाइब बाइब